क्या है? हर मानव का प्रयोजन क्या है? फिर लिख रहे हैं, हर मानव का प्रयोजन यही है, आचरण में इसको संकल्प की बात कर रहे थे, है ना? आचरण में निष्ठा, अध्ययनगामी विधि से और उसमें स्थिरता संकल्पित हो जाना अनुभवमूलक विधि से। तो यही मानव का प्रयोजन है, क्योंकि ऐसा होने से ही प्रयोजन का मतलब जो उसका धर्म है वो सफल हो जाए। मानव शुभ धर्मी है तो वो सफल हो जाए। इसके दूस, इसके बाद तो स्वयं सुखी हो गए, इसके बाद क्या प्रयोजन है? इसके अनंतर मन इसके बाद प्रयोजन है व्यवस्था में प्रमाण आचरण, व्यवस्था में प्रमाण आचरण का। अब स्वयं यदि सफल हो गए तो उसका प्रमाण कहाँ पे देना है? परंपरा में, व्यवस्था में। इसके बाद प्रयोजन की अंतिम ऊंचाई क्या है? सार्वभौम व्यवस्था को स्थापित करना, उसमें को व्यक्त करना। तो स्वयं सुखी होना, जिसको कह रहे हैं क्रियापूर्णता, उसका प्रमाण पहला कहाँ देना? व्यवस्था में, परिवार रूपी व्यवस्था में, और उसकी अंतिम सफलता ऊंचाई क्या है? अखंड समाज सार्वभौम रूपी व्यवस्था को स्थापित करना, अपने योगदान, अपनी को निभाना। इस तरह से गठन पूर्णता हो चुकी है। क्रिया पूर्णता के फलस्वरूप स्वयं सुख संपन्न हो जाना और आचरण पूर्णता में उसका कल्मिनेशन या उसकी हाइट या उसकी सार्थकता या उसका प्रयोजन या उसका प्रमाण को प्रस्तुत कर देना। इस तरह से इसकी बात कर रहे हैं। तो गठन पूर्णता, क्रिया पूर्णता और आचरण पूर्णता। अभी मानव, अब अभी की क्या बात है? अभी मानव सबको पहचानते हुए मानव की पहचान, मानव को पहचानने की विधा में सर्वाधिक पिछड़ा हुआ है। एक तरफ़ तो हम बहुत सफल हो गए वैज्ञानिक जगत में, है ना? हमसे ये पूछ लो, सूरज यहाँ से कितनी दूर है, चाँद कितनी दूर है, कैसे सैटेलाइट भेजेंगे, है ना? और अब तो हम एक एक, है ना, हमारे पास ऐसे यंत्र आ गए हैं और अब तो आरोग्य सेतु लगा दो, आप अपने घर से बाहर कदम रखोगे तो उस पर सूचना मिल जाएगी कंट्रोल रूम में कि आप बाहर निकल गए, है ना? तो इतना हम सबको पहचान गए बहुत सारी चीज़ों को, लेकिन अपने ही घर में अपनी पत्नी को नहीं पहचान, अपने ही बच्चे को नहीं पहचान, मतलब उसको समझते नहीं है, अपने ही माता पिता की अपेक्षाओं को नहीं समझ पा रहे हैं, क्या विडंबना है। तो अभी मानव सबको पहचानते हुए भी मानव को पहचानने की विधा में सर्वाधिक पिछड़ा हुआ है है ना? तो ऐसे सब, सर्वाधिक हम पिछड़ गए। इसकी भरपाई ज्ञान विज्ञान विवेक पूर्ण कार्य व्यवहार से ही कर सकते, और कोई तरीका नहीं है। इसके लिए ज्ञान विज्ञान विवेकपूर्ण कार्य व्यवहार से ही होगा। इसका मतलब यह हुआ कि तीनों अवस्था की इकाइयों में अपने त्वा सहित व्यवस्था एवं समग्र व्यवस्था में भागीदारी प्रमाणित हुई। तीनों इकाइयाँ जो तीनों ही व्यवस्थाएँ हैं, तीनों ही अवस्थाएँ, पदार्थ, प्राण और जीव जगत, वो त्वा सहित व्यवस्था को कैसे प्रमाणित कर चुकी हैं? क्योंकि वो व्यवस्था में भागीदारी कर रही हैं, उससे और समृद्धि को बढ़ी है और इसी के इसी के फलन में आगे दे रहे हैं, इसका प्रमाण क्या है कि उन्होंने व्यवस्था में भागीदारी की? क्योंकि इसी के फलन में मानव मनाकार को साकार करने में सफल हुआ। इसी के फलन में, क्योंकि उनका निश्चित आचरण है, हम उसको उपयोग कर पाए, अपने मनाकार को साकार कर। अर्थात लोहा अपने व्यवस्था में अचूक रहा, कोई गलती करता नहीं है, मिट्टी, पत्थर, मणि, धातु सब अपने अपने आचरण में अचूक रहते ही हैं। इसी आधार पर मानव इनके साथ अपने सामाजिक महत्वाकांक्षाओं संबंधी प्रौद्योगिकी व्यवस्था को अथवा उत्पादन को समृद्ध बना पाया, है ना। इसीलिए ऐसा हो पाया, हम इन सब का सब उपयोग कर पाए। यदि ये सब, क्या बात है, मानव जैसा परस्पर झगड़ालू, मतभेद, विरोध, विद्रोह करने लगते तब क्या होता? यदि लोहा सीमेंट से झगड़ने लगता, है ना, सोना और चांदी में विवाद हो जाता, है ना, मिट्टी और पत्थर पानी बोलता नहीं अब तो हम प्यास नहीं बुझाएंगे, ये आदमी तो बहुत उल्टा पुल्टा करता है, ये तो पानी पिएगा तो गले में आग लग जाएगी इसकी। ऐसा परस्पर झगड़ालू मतभेद विद्रोह करने लगता। बाबा कई बार बहुत ही संवेदनशील भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, तो क्या होता है ना। तो यदि इसी प्रकार अन्य प्रकृति भी अपने आचरण में स्थिरता निश्चयता नहीं रखती तो क्या होता, है ना। तो किसी भी मानव का मनाकार को साकार करने की संभावना ही नहीं रहती। आप आज मकान बना के जाते और कल एक एक पिलर बोलता कि नहीं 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 यार आज मन नहीं है भाई, आज वजन नहीं उठाएंगे, बहुत हो गया, आज तो संडे है, छुट्टी है, और पूरा गिर जाती, तो हमारा मनाकार कैसे साकार होता। तो किसी भी मनाकार को, किसी भी मानव का मनाकार साकार करने की संभावना नहीं रहती। तो ये निश्चित आचरण की वजह से ही हो रही है। और एक बहुत ही, माने जैसे कह रहे हैं ना कि एक सौमी चोट लगा रहे हैं कि भैया इस, इस सबको देख के भी समझ जाओ, मानव को अपनी आचरण को स्थिर करना होगा, निश्चित करना होगा। क्रमागत विधि से तीनों अवस्थाओं अवस्थाएं अपनी अपनी यथास्थिति के अनुसार निश्चित आचरण के रूप में प्रकट रहना मानव के लिए सार्थक रूप बनी। हाँ, तो ये मानव के लिए सार्थकता हो गई कि सभी अपने अपने यथास्थिति के अनुसार निश्चित आचरण के रूप में प्रकट करना तीनों तीनों अवस्थाओं का ये मानव के लिए सार्थक हुआ। परंतु मानव अन्य प्रकृति के साथ जीकर मना स्वस्थता को प्रमाणित नहीं कर ही नहीं पाया। प्रमाणित किए बिना मानव का मानवेतर सभी प्रकृति के साथ पूरक होना संभव है ही नहीं। तो मना स्वस्थता के बिना ये पूरकता संभव नहीं है। इतना ही नहीं, मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं। ये बहुत ही बहुत ही मार्मिक स्टेटमेंट है, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ये क्रक्स है, क्या कह रहे हैं कि फाइनली मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं है। और जितने भी आज के एनवायरमेंटलिस्ट हैं जो ये कह रहे हैं कि हम प्रकृति के प्रदूषण को रोक देंगे, मानव जब तक मानव के साथ पूरक नहीं होगा प्रकृति के साथ पूरक होना कोई संभावना नहीं है। इसलिए हमें मानव को पहले मानव के साथ पूरक होना होगा, अर्थात मानव को संस्कारित करना होगा शिक्षा संस्कार विधि से, उसके मूल में स्वयं को संस्कारित होना होगा, उसके मूल में मानव का अध्ययन होना होगा। अभी जितने एनवायरमेंटलिस्ट हैं बिना मानव का अध्ययन किए हुए उनको लगता है पॉलिसी मेकिंग से, नए नियम कानून बना देने से हम प्रकृति के साथ अच्छे से जी पाएंगे। यहाँ पर बहुत स्पष्ट रूप से कह रहे हैं कि मानव मानव के साथ पहले मानव मानव के साथ पूरक होगा, उसके बाद ही हम अन्य प्रकृति के साथ पूरक हो पाएंगे। भाई ऐसा क्यों? ये बड़ा मजेदार है भाई, ऐसा क्यों भाई? क्योंकि यदि हम मानव के साथ पूरक नहीं हुए, अर्थात अपने को ही नहीं समझ पाए, अर्थात अपनी ही आवश्यकताओं को नहीं स्पष्ट कर पाए, अर्थात हमारे में ग्रीड अर्थात शरीर से सुखी होने का दबाव जब तक बना रहेगा तब तक हम अपनी आवश्यकताएं, भौतिक आवश्यकताएं निश्चित नहीं कर पाएंगे, फलस्वरूप प्रकृति पर दबाव बनाकर रखेंगे। इसलिए कितनी कारें चाहिए, कितना बड़ा मकान चाहिए, कितने कपड़े चाहिए, कितनी ज्वेलरी चाहिए, कितना भोज है ना करना है, ये सारी चीजों का तय ही नहीं होगा यदि हम मानव को नहीं पहचानेंगे। और यदि ये तय नहीं होगा तो प्रकृति के साथ संतुलन संभव ही नहीं है। तो बिल्कुल एक ख्याली पुलाव है कि हम ग्लोबल वार्मिंग को रोक लेंगे बिना मानव का अध्ययन किए हुए। क्यों? क्योंकि मानव पर शरीर का दबाव है, जब तक जीवन को नहीं समझेगा, ज्ञान रूपी या अस्तित्व में व्यवस्था को नहीं समझेगा, जब और अपने को आप, क्योंकि हम भी अस्तित्व का हिस्सा हैं, तो स्वयं का अध्ययन पूरा हुए बिना, इसीलिए वो बात आती है कि मानव का अध्ययन ही शिक्षा का मानवीयकरण है या मानव का संस्कारित होने का मतलब है। इसलिए मुझे ये लाइन बहुत ही, और बाबा ने बोल्ड की हुई है, मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं। इससे एक और सूत्र निकलता है कि हमें अपने चीज़ों को प्रायोरिटाइज करने की भी बात है। अभी बहुत सारे लोग बहुत सारी ऊर्जा, है ना, दूसरे कामों में लगाए हुए हैं। तो जैसे जैसे ये स्पष्टता बनेगी, ये पता लगेगा पहला काम मानव को संस्कारित करना है, क्या संस्कार को ही ठीक करना होगा। तो अपनी ऊर्जा का अपने ही आशा विचार इच्छा रूपी अपने ही तन मन धन को ठीक दिशा में नियोजित करने के लिए भी हमें इससे दिशा निर्देश मिल सकता है। इस पर मुझे लगता है हम सब लोग मनन एक बार क्वेश्चंस को देख लेते हैं बीच में, क्योंकि जब चर्चा कर रहे होते हैं तो बहुत सारा मैं एक कमेंट्स को नहीं देखता हूँ, तो एक एक बार एक नज़र मार लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, ऑडियो ठीक है। अरे बीच में ऑडिबल था, अभी ठीक है वसुंधरा बहन? हरिहर सब बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा चल रहा है। ऐसा लग रहा है कि मेरा सौभाग्य है कि आप लोग इस बात को मैं जो कम्युनिकेट कर रहा हूँ, मैं तो क्या कम्युनिकेट कर रहा हूँ, बाबा की बात को पढ़ रहा हूँ, उसमें जो थोड़ा बहुत मनन हम लोगों ने तर्क लगाए हैं, मनन किया, उसको बता रहे हैं, है ना। तो बढ़िया, बहुत सरल लग रहा है, बिल्कुल ठीक बात है। जैसे जैसे अपन इस शास्त्रों का यदि एक बार अध्ययन हो जाएगा तो ये एक्चुअली जितनी भी श्रेष्ठ चीज़ें होती हैं बहुत सिंपल होती हैं। एक, एक जनरल सूत्र है, जनरल सिद्धांत भी है कि सच्चाइयाँ सहज होती हैं, सरल होती हैं, इसीलिए सब अपना पाते हैं, है ना। तो ये बिल्कुल ठीक है कि बहुत सरल लग रहा है, सत्यप्रकाश जी कह रहे हैं, है ना। विद्या समझ में आए तो सत्यप्रकाश जी तो हमारे काफ़ी परम, हमारे बहुत पुराने शुभचिंतक मित्रों में से हैं, बहुत ही बढ़िया भैया, है ना, और बहुत प्रयास करते रहते हैं हमेशा। बाबू नायक जी कह रहे हैं कि सही है, अभी तक के निर्णय तो चाहे व्यापार, फिल्म या गलती की बहुतायत को सर्वे में मान लिया जाता है, क्योंकि उनके पास वैकल्पिक विधि नहीं है। बिल्कुल ठीक है। We can need them many times by and reading as a Baba ji की। बहुत बढ़िया बढ़िया। तो कर्म स्वतंत्रता का लक्ष्य ना मिलने, मानव को कल्पना एवं कर्म स्वतंत्रता का लक्ष्य ना मिलने से दुरुपयोग हुआ, ये बिल्कुल ठीक बात है, है ना, कि हम हम चूक गए, है ना, हमारी कल्पना में सच्चाइयाँ नहीं समा पाई, फलस्वरूप हमारी कर्म स्वतंत्रता को डायरेक्शन, सही दिशा नहीं मिल पाई। बहुत बढ़िया। तो तीनों अवस्थाओं को उजाड़ दिया इसीलिए हमने। दूसरा, धर्मों ने ईश्वर को अलकायदा करके मानव मानव को मारने को ही अलकायदा यानी ईश्वर का कानून बोल दिया। अब इतना बड़ा चेंज कैसे? भैया बड़ा चेंज तो अपने में ही है, है ना। तो स्थिति और गति की बात है। तो गति का मतलब है दूसरों में चेंज हो जाना या अपनी ही गति इस लायक हो जाए, तो बिल्कुल बढ़िया है। और सुबह का मेरा एक क्वेश्चन मिस भी हो गया, तो किसी ने कहा था कि क्या अभ्यास करना है अपने को। तो अपने में जो मूल अभ्यास है, तो पहला अभ्यास तो है कि हम ठीक से सुन पाएँ, है ना, ठीक से चीज़ों को सुन पाएँ, है ना, हट जो अपना विचारों में हट है और जो विचारों में जो हट वो तभी निकलता है जब हमारे आवेश कुछ कम होने लगते हैं तो हमें, या जब हमें ये पता लगता है कि मेरे में ही कुछ सुधार होने की ज़रूरत है तो मुझे लगता है अपने में जैसे जैसे बदलेगा, है ना, चीज़ें बदलेंगी। और विपिन भाई कह रहे हैं क्या जड़ भी चयन करता है? बिल्कुल, है ना, जो प्राण अवस्था तो जड़ जगत में ही अपन गिर रहे हैं, पदार्थ और प्राण को, और चैतन्य जगत में जीव अवस्था और ज्ञान अवस्था को। तो ये तो बिल्कुल दिखाई देता है कि अलग अलग बीज अलग अलग चीज़ों का चयन, चुनाव करते हैं तो चयन की की बहुत ही भ्रूण स्वरूप ना वहाँ पर स्पष्ट हो रहा है और चैतन्य में वही बहुत स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है जीवों में और मानव में तो चयन के साथ साथ विचार और इच्छा भी वो दिखने लगा है। बहुत बढ़िया। तो सह अस्तित्ववादी अब आगे पढ़ते हैं। तो ये ये मुझे बहुत अच्छा लगा था कि मानव का मानव के साथ पूरक होने की ज़रूरत है, मानव का अध्ययन करने की ज़रूरत है। पहला प्रयास इन सूचनाओं को अपने में पचाना है, मानना नहीं है है ना, अपने तर्कों को लगाना है और इसमें इस बात को यदि अपन पाते हैं तो फिर दूसरा अभ्यास इसको जीने में प्रयोग करने होंगे। इनका जैसे जैसे जीने में प्रयोग करेंगे, अपने को उससे होने वाली जो उपलब्धियाँ हैं, वैसा होने से फिर साक्षात्कार होना शुरू होगा, अवधारणाएँ बनने शुरू होंगी, अवधारणाएँ सने सने पुष्ट होंगी, है ना, जिसको कह रहे हैं बुद्धि में अवधारणा जो बनती है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क। जैसी सच्चाई है वैसा ही कंसेप्चुअल। अभी हमारा सच्चाई के विपरीत फ्रेमवर्क है, जैसे हमें लगता है कि हम बहुत सारे भोग से सुखी हो जाएँगे, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है। तो धीरे धीरे मानवीयतापूर्ण आचरण से सुखी होंगे, इसका फ्रेमवर्क अपने में बनेगा और इस, इसके रूप में मानवीयतापूर्ण आचरण के प्रयोग करने से, अभ्यास करने से, व्यवहार करने से ये जो अवधारणाएँ हैं ये पुष्ट होंगी। ये एक पुष्ट होने, इसी को परिपुष्ट अनुमान भी कहते हैं। एक अवधारणाएँ एक लेवल की पुष्ट होने के बाद हमारी आत्मा इस योग्य हो जाती है कि वो अनुभव करने में सक्षम हो जाती है व्यापक में, और फिर उसके बाद बुद्ध में चैन की क्रिया जीवन में दिखाई दे रही है उसका, क्योंकि जड़ ही चेतन हुआ इसलिए बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशनिंग को अपन देख पाएँगे, है ना। इसको इस अर्थ में बताया है कि कैसे इस बात को पता लगता है कि जड़ ही चेतन है। तो कोष गठन भेद को एक बार आप फिर से पढ़िए, है ना। वहाँ पर मानव व्यवहार दर्शन में सृष्टि दर्शन शायद चैप्टर थ्री में कहीं है, है ना। और उस वाले को पाठक भैया ने अच्छे से रखा था, उसको एक बार देखिए और फिर उस पर और चर्चा कर सकते हैं। बहुत स्मूथ है, क्रमबद्ध तरीके से अनुक्रम से चीजें घटित हो रही हैं, व्यक्त हो रही हैं, है ना।
तो सहअस्तित्ववादी नज़रिए से विज्ञान की क्रिया, प्रक्रिया, सार्थकता सुनिश्चित होती है। तो यदि सहअस्तित्ववादी नज़रिए को हम पकड़ पाते हैं तो विज्ञान की क्रिया, प्रक्रिया और विज्ञान की सार्थकता समझ में आने लगती है, क्योंकि सहअस्तित्ववादी विधि से विज्ञान का प्रयोजन मानव लक्ष्य सार्थक होने के लिए दिशा निर्धारित करना है। तो जो अपन ने बात की थी, मानव लक्ष्य विवेक है और उसको सफल बनाने के लिए उस प्रयोजन को, मानव लक्ष्य को सार्थक होने के लिए जो दिशा निर्धारण का काम है, वो विज्ञान का काम है, वहाँ से उसकी सार्थकता आती है। तो मानव का लक्ष्य समाधान समृद्धि अभय सहअस्तित्व होने के कारण यह सर्व मानव में सार्थक होने की दिशा और शिक्षण के तौर तरीकों को निर्धारित करना ही विज्ञान और विवेक का प्रयोजन। तो कैसे होगा ये सफल? तो मानव का लक्ष्य क्या है? समाधान समृद्धि अवय सहअस्तित्व की होने के कारण को पहचानना और ये सर्व मानव में सार्थक कैसे हो इसकी दिशा के लिए शिक्षण तैयार प्रणालियाँ, इसके तौर तरीकों को निर्धारित करना, ये सब विज्ञान और विवेक। ऐसे लक्ष्य निर्धारित करने की विधि से विज्ञान का महत्व, यहाँ से विज्ञान की महिमा, उसकी महत्व ना, ये स्पष्ट होता है। क्योंकि हम लोग पहले याद है, हम अब तो शायद पता नहीं पूछते हैं कि नहीं, पहले बहुत कॉमन पूछा करते थे, इस साइंस बून और एक कर्स है ना, ये अपने आप में अभिशाप है कि वरदान है, क्योंकि विज्ञान अपने आप में अभिशाप वरदान नहीं है, विवेक के तहत विज्ञान वरदान है, विवेकहीन विज्ञान अभिशाप है ना, और विवेक सम्मत विज्ञान मानव के लिए वरदान है। तो ऐसे लक्ष्य निर्धारित करने की विधि से विज्ञान का महत्व है। इस विधि से विवेक और विज्ञान का नजरिया और कार्य दोनों स्पष्ट हुआ। यह इस आशय को भी स्पष्ट करता है कि मानव का आचरण निश्चित होने के पक्ष में विज्ञान विवेक के अर्थ में सार्थक हो जाए, है ना। ये बहुत ही बढ़िया है कि विज्ञान की सार्थकता लक्ष्य, मानव लक्ष्य को पहचानने के अर्थ में है, हथियार को बनाने के अर्थ में नहीं है ना, दारू के ठेल माने तो ठेके लगाने के अर्थ में नहीं है, ओपियम की खेती करने के अर्थ में नहीं है, है ना। ऐसे बहुत सारी चीज़ें तो हमें निरर्थकता की दिखाई देंगी और मानव लक्ष्य के पाने के लिए विज्ञान आवश्यक है, उस अर्थ में वो सफल है। और विवेक और विज्ञान फाइनली ज्ञान के अर्थ में होता है और ज्ञान, विवेक और विज्ञान तीनों ही सह अस्तित्व के अर्थ में हो जाएं, ज्ञान सह अस्तित्व के अर्थ में सार्थक अर्थ में हो जाए, यही मुख्य बात है। यही अनुभव मूलक सह अस्तित्ववादी ज्ञान विज्ञान विवेक का अर्थ है।
बढ़िया तो एक बार फिर आगे लिख रहे हैं मात्रा, क्योंकि ये चैप्टर अपन काहे का पढ़ रहे हैं? मात्रा का। ना तो मात्रा मूल स्वरूप में एक व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी करता हुआ इकाई के रूप में पहचान। तो फिर से एक बार स्पष्ट कर रहे हैं, क्यों बार बार कह रहे हैं कि भैया परमाणु से नीचे की तरफ़ जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मात्रा का मूल स्वरूप तो स्वयं में व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी करता हुआ इकाई के रूप में पहचाना जाता है। ऐसा यह एक से अधिक अंशों के गठन के रूप में आरंभ होता है। एक अकेले अंश के रूप में नहीं और उससे नीचे तो जाने की कोई मतलब ही नहीं है। तो ऐसा यह एक से अधिक अंशों के गठन के रूप में आरंभ होता है, जिसका आकार अर्थात परिणाम निश्चित होता है। ना? इसका परिणाम निश्चित है। परिणाम किसको कह रहे हैं? दो अंशों का परिणाम, तीन अंशों का, चार अंशों का। आप लोग जो जीवन एक परमाणु मैंने रखा था उसमें बताया था, और जैसा कि अशोक भाई ने बहुत ही अच्छे से जो विज्ञान की अवधारणाओं को और सहअस्तित्ववादी में परमाणु की अवधारणा को रखा था, उसको एक बार फिर से बार बार ये रिकैप करना ही होगा हम सबको। तो जिसका आकार अर्थात परिणाम निश्चित होता है, आकार अर्थात परिणाम की निश्चितता के पक्ष में बहुत सारा उदाहरण प्रस्तुत हो चुका है। बाबा ने पहले बहुत सारा उदाहरण लोहे का, चांदी का ऐसा दे चुके हैं। अब यहाँ रूप, गुण, स्वभाव, धर्म के प्रति स्पष्ट होना आवश्यक है। तो जो कहा था कि हम सत्य, वस्तुगत सत्य को समझ लें, तो यहाँ पर अब क्या बात करनी है, अब यहाँ रूप, गुण, स्वभाव, धर्म के प्रति स्पष्ट होना आवश्यक है। तो हर रूप आकार, आयतन और घन के रूप में स्पष्ट है। तो रूप का क्या मतलब है भाई? जब अपन कहते हैं रूप, गुण, स्वभाव और धर्म को समझना है, तो क्या मतलब है रूप को समझने का मतलब? रूप का मतलब है आकार, है ना? रूप का मतलब है आयतन, रूप का मतलब है घन। इन तीनों के सम्मिलित रूप में रूप कह रहे हैं। तो आकार तो दिखता ही है, जैसे एक मनुष्य का आकार है, एक गाय का आकार है ना, एक कुर्सी का आकार है, एक नीम के पेड़ का आकार है, एक बरगद के पेड़ का आकार है। तो इस तरह से हम आकार हम देखते हैं। तो आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है उसको कह रहे हैं आकार। साथ में जितने जगह में फैला रहता है और जितनी जगह में फैला रहता है उसको कहते हैं आयतन, है ना। तो जैसे है ना, कोई चीज ज्यादा जगह में फैली हुई है, कोई छोटी जगह में फैली हुई, जैसे गाय का, गाय ज्यादा आयतन को घेरती है, मनुष्य कम आयतन को घेरता है ना। तो इस तरह से हम आयतन को पहचान सकते हैं, कितने में वो फैला हुआ है। आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, साथ में जितनी जगह में फैला रहता है, कार्य करता अर्थात स्थित रहता है। ऐसे ही यदि हम घन की बात करेंगे तो घन कहते हैं कितना उसमें डेंसिटी है ना, कितना मटेरियल है। जैसे एक लकड़ी की उतनी ही बॉल या एक लकड़ी की चेयर वैसी ही देखने में लगती है और लोहे की चेयर भी, लेकिन लोहे की चेयर को उठाते हैं तो भारी है है ना, उसका घन ज़्यादा है, उसमें मटेरियल ज़्यादा है, क्योंकि लोहे के परमाणु में अंश ज़्यादा है और भार उसके नाभिक से आ रहा है। तो इस तरह से आकार, आयतन, घन। अब आँख में आकार और आंशिक रूप में आयतन आता है, घन तो आँख में आता ही नहीं, क्योंकि दोनों कुर्सियों को लोहे की और लकड़ी की एक जैसा नीले रंग का पेंट करके रख दें, आँख से देखने से ये पता नहीं चलेगा कौन सी भारी है। तो घन भी तो रूप भी पूरा आँख से दिखाई नहीं देता, जबकि हम एक बार जो सुरेंद्र पाठक भाई ने बहुत अच्छा उत्तरित किया था, जो योगेश भाई ने पूछा था, योगेश भाई से जब किसी ने पूछा था तो उसको पाठक भैया ने रखा था जो व्यक्त है ना, या आगम प्रमाण, प्रत्यक्ष प्रमाण है ना, तो प्रत्यक्ष माने आँख से तो भैया प्रत्यक्ष में तो आँख से तो रूप भी पूरा नहीं दिखाई देता, गुण स्वभाव और धर्म तो आगे की बात है। तो रूप में भी गणित अधिक, रूप से अधिक, इसीलिए कह रहे हैं कि आँख से जो दिखाई देता है गणित उससे अधिक देख पाती है है ना, और बहुत ही ब्यूटीफुल है और समझ पूर्ण संपूर्णता में चीजों को देख पाती है, इसलिए कारण गुण गणित की भी भाषा की बात करते हैं। बढ़िया, तो अब यहाँ रूप गुण स्वभाव धर्म के प्रति स्पष्ट होना है। हर रूप आकार आयतन घन के रूप में है। आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, साथ में जिस जगह में फैला रहता है, कार्य करता है अर्थात स्थित रहता है। जैसा अब एक परंपरा के बारे में सोचा जाए, कितने जगह में क्रिया, एक परमाणु के बारे में, एक परमाणु परंपरा के बारे में, तो कितने जगह में क्रियाशील रहता है, वैसे ही आगे अनेक अणु से बनी रचनाएँ, चाहे बहुत बड़ी हों छोटी हों, इसका रूप जिस आकार में बने रहते हैं, जितना जगह घेरे रहते हैं, इसके आधार पर रूप का पहचान है। इनमें से आकार क्या है, आकार कैसे है का पक्ष बनावट से है ना। और आयतन का जो मैं कह रहा था, आयतन का अर्थ घेराव से अर्थात फैलाव से है। घेरने का तात्पर्य व्यापक वस्तु में सभी ओर से सीमित। अब फैलना भी क्या है, कोई चीज कितनी फैली हुई है, तो फाइनली उस फैलाव को देखेंगे तो ये पता लग रहा है कि फैलने का मतलब है कि वो फाइनली कि फाइनली वो व्यापक से सीमित है, है ना यार, उससे घिरी हुई है चारों तरफ से। तो घेरने का तात्पर्य व्यापक वस्तु में सभी ओर से सीमित रहने से है। दूसरी विधि से लंबाई चौड़ाई ऊंचाई से भी है। कितने थ्री डायमेंशन की जब अपन बात करते हैं, फाइनली देखेंगे तो मल्टी डायमेंशन है, क्योंकि हर दिशा में एक डायमेंशन है, है ना। तो बोलचाल की भाषा में अपन बोलते हैं कि थ्री डी कितनी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है, उससे उसकी आकार का पता। इन विधियों से हम आकार को पहचान पाते हैं। ऐसे प्रत्येक आकार अथवा इकाई सभी ओर प्रतिबिंबित रहता है। ये बहुत जबरदस्त आगे की जो आ रही है ना, तो क्या कह रहे हैं, ऐसे प्रत्येक आकार अथवा इकाई सभी ओर प्रतिबिंबित रहता है।
अर्थात इकाई के सभी ओर स्थित इकाइयों पर आश्रित इकाई का प्रतिबिंब रहता ही है। जैसे मैं इस कमरे में बैठा हूँ, इस कमरे की जो चारों तरफ़ दीवारें हैं और ये जो छत है और ये जो नीचे ग्राउंड है, इन सब पे मेरा प्रतिबिंब पड़ा हुआ है इस मोबाइल, इस लैपटॉप पर। तो इसको कह रहे हैं प्रतिबिंबित रहता है। इकाई के सभी ओर स्थित इकाइयों पर आश्रित इकाई का प्रतिबिंब रहता ही है। इस प्रकार से एक दूसरे के पहचान की विधि बनी रहती है। इसको अपन बढ़िया से कल इसको बच्चे से चर्चा करेंगे किस तरह से प्रतिबिंबन पहचान का आधार है, क्योंकि अभी हमें लगता है प्रकाश की ज़रूरत पड़ती है पहचान के लिए, उसी को आगे चर्चा कह रहे कर रहे हैं। तो मैं इस पैराग्राफ को सिर्फ़ पढ़ लेता हूँ हाँ, और इसको अपन इसकी व्याख्या कल करेंगे। तो पहचान विधि को बनाने की ज़रूरत नहीं है। पहचान इस विधि से हर वस्तु हर वस्तु हर वस्तु हर दूसरी वस्तु पर प्रतिबिंबित रहता ही है कि हर वस्तु प्रकाशमान है। ये अच्छा टॉपिक है अपने में और दो मिनट बने, कुछ और कमेंट्स आए हैं इस बीच, उनको एक बार देख लेते हैं। तो आज तीनों अवस्थाओं में आचरण की स्थिरता को ज़बरदस्त समझाया, धन्यवाद बाबू भाई। भैया, क्या रायपुर जैसे मानव चेतना विद्यालय या स्कूल का लोक व्यापीकरण अभी तक तो और ज़्यादा हो जाना चाहिए था? चाहिए कि भाषा नहीं चलती है है ना? प्रयास तो हम और आपसे ही होगा, तो हम सबको प्रयास करना होगा। सच्चाई है कि अभी ऐसा नहीं हुआ है है ना? और उसके रूट में ये भी है कि हमारी जो बहनें हैं वो भी इस बात को उस प्रयोग में स्वयं सफल हो जाना चाहती थीं, है ना? इसके बाद अब ही उन्होंने इस बात को खोला है या इस बात का मन बनाया है कि अब इसका व्यापीकरण किया जा सकता है, क्योंकि उन्होंने अपने में एक लेवल की आश्वस्ति को पा लिया है ना? बहुत बढ़िया। तो और ये भी बात, दूसरी बात भी बता दें कि लोक व्यापीकरण का मतलब किताबें चलाना नहीं है, फाइनली व्यक्ति ही प्रमाण होगा। इसलिए इसके लोक व्यापीकरण का ये भी मतलब है कि बहुत ऐसे लोग चाहिए, ऐसे व्यक्ति जो इस बात को जीने के लिए या उनका एक लेवल का अध्ययन हो गया हो, एक लेवल का जीने की स्पष्टता बनी हो, इस तरह से ये धीरे धीरे सफल होगा, है ना। और हम सब प्रयास करेंगे ही, दिनेश भैया सहित। सह अस्तित्ववादी नज़रिए से विज्ञान की क्रिया प्रक्रिया सार्थकता सुनिश्चित होती है। तो बिल्कुल तो सार्थकता का सुनिश्चित होने का इतना ही मतलब है सतप्रकाश भैया कि हर परिवार समाधान समृद्धि पूर्वक जी सके। इस तरह से विज्ञान से ही बहुत सारे, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, चाहे वो उत्पादन के क्षेत्र में हो, है ना, इन सब चीज़ों की सार्थकता या जो इंटरनेट के क्षेत्र की, है ना, जो एक कनेक्टिविटी हो, जो प्लानिंग करने में यदि अपन देखेंगे कि विश्व में कितनी चीज़ों की आवश्यकता है, उसकी कैसे प्लानिंग की जाए, इन सब में ये चीज़ बिल्कुल सार्थक होगी अभी तक की जो विज्ञान है। लेकिन यदि ये सही दिशा में अर्थात लक्ष्य को पहचान करके इसको किया जाए तो ये बिल्कुल सफल होगा और ये सार्थक हो सकता है। और अदरवाइज़ हम बहुत सारे इससे विकृतियाँ देख ही रहे हैं। बहुत बढ़िया। तो सभी को नमस्कार, है ना? आप लोगों ने इतने धैर्यपूर्वक सुना।